Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कर्ड और योगर्ड के डिफरेंस के बारे में. बहुत सवाई लोगों को लगता है कि दोनों सेम चीज़ होती है लेकिन आसा नहीं होता है. आज किस वीडियो में हम इसके डिफ्रेंस के बारे में बात करने वाले हैं और यह हमारी हाथ के उपर क्या एफेक्ट करेगा उसके पर भी डेटेल में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो को लास तक देखेगा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा तो चले बिना टाइम वेस्ट कि ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो बेसिकली जो घरों में हम दही बनाते हैं या मार्किट में हमें खुला दही मिलता है उसको कर्ड कहते हैं और जो मार्किट में हमें इस तरह से डिबो की फार्म में मिलता है उसको हम योगर्ड कहते हैं ठीक है दोनों ही जो हमों डेरी products होते हैं, दोनो fermented भी होते हैं, यानि दोनों में bacteria use किया जाता है culture use किया जाता है bacteria का और दोनों ही अगर किसी patient को lactose intolerance का problem हो, तो दोनों ही उसको, इस patient को जो है, वो recommend किया जा सकता है moderate amount तो अब अगर निके difference की बात की जाए, तो जो curd होता है, उसके अंदर जो bacteria का culture use किया जाता है उसके अंदर बहुत सारी strains होती है bacteria की, ठीक है उसमें कुछ specific 5-7 या 10 strains नहीं होती है, उसमें बहुत सारी strains होती है, बहुत सारी types के bacteria लोता है, लेकिन on the other hand जो हमारे पास dipo के अंदर जो दही होता है योगर्ट जिसको क्याता है उसमें 4-6 strains होती है bacteria की, यानि कि इसमें just 4-5-6 types के जो है, वो bacteria यूज किया जाता है, यही reason होती है कि जो market में हमें डिबो में दही मिलता है, उसका taste जो है वो इपना खटा नहीं हमें मसूफ होता जो घर पे हम जो curd बनाते है उसका जो taste है वो थोड़ा सा खटा होता है तो अगर हम इसके health benefits की बात करें तो जो curd है वो ज़्यादा beneficial होगा यूँकि इसमें बहुत सारे strains हैं bacteria की लेकिन जो yogurt आसमें just 4-6 strains होता है bacteria की, जिसकी वज़से health benefits जो है, वो curd के ज़्यादा होता है इसके लाब अगर हम बात करें कि इसमें जो है, curd जो हम धार पे बनाते हैं, उसमें हमें पता है कि जो दूद है, वो 100% और्गैनिक है, वो 100% जो है, वो उसमें preservatives नहीं है, उसमें कोई additives नहीं है उसमें stabilizers नहीं है लेकिन जो हमें market में योगर्ट मिलता है उसके अंदर preservatives भी यूज़ होते हैं उसके अंदर जो है, वो additives तरह की यूज़ होते हैं, जैसे stabilizers यूज़ होते हैं योगर्ट में एक stabilizer जिसको gelatin कहते हैं, वो बहुत commonly यूज़ होता है और ये gelatin जहाँ वो animal animal की हैं, यह सहीवल हलाल है तो ये हमें नहीं पता इसके लावा जो curd है वो 100 personally fresh है और जो यूगर्ट होता है, वो उसको fresh रखने के लिए उसकी shelf life को बढ़ाने के लिए जो chemical भी यूज़ किया जाते हैं और इसके लावा फ्रेश होता भी नहीं है तो इसके इलावा जो curd के अंदर दूद इस्तमाल किया गया है उसकी just pasturization होई है जो हम घर में लाते हैं उसको boil करते हैं, लेकिन industrial level पे, commercial level पे pasturization नहीं होती है तो कि उसके लिए time ज़ादा लगे जाता वहाँ पर UST treatment होता है short duration के लिए high treatment जिसकी वज़से nutritional losses बहुत होता है इसके इलावा अगर हम price की बात करें तो दोनों में बहुत बड़ा difference है यानि कि जो curd है वो 150 पर kg आपको पढ़ रहा है लेकिन जो yogurt है वो almost आपको 450 से अबब आपको पढ़ रहा है पर kg तो बहुत बड़ा difference है इसके लब अगर हम इसके nutritional values की बात करें यानि fat और carbs की बात करें तो जो yogurt जो डिबों में मिलता है इसके अंदर जो fat content है वो low होता है लेकिन carbs high होता है as compared to curd अब ये क्यों होता है क्योंकि natural जो fat होता है दही के अंदर या दूद के अंदर उसको remove कर दिया जाता है और उसकी जगा पे add किया जाता है sugar को वो इसलिए add किया जाता है क्योंकि fat जो है उसका एक taste होता है अब उस taste को बरकरार रखने के लिए product का taste बरकरार रहे उसके अंदर sugar add कर दी जाता है जो के ज़्यादा harmful होती है और हमें दिखाया जाता है कि यह आपकी health के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें fat level low है लेकिन fat से ज़्यादा dangerous जो चीज है वो है sugar यह ज़्यादा dangerous होती है three times more dangerous होती है ऐसा नहीं है कि अगर आप fat खाओगे तो ही आपकी body में fat बनेगा अगर आप carbs भी खाते हो तो भी आपकी body में fat में convert होते है तो I think guys अगर आपके पास option मुझूद है curd की तो आप curd ही consume करोगे आप घर में दही बनाओ वो ज़्यादा बेहतर है as compared to उसके के जो डिबो में मार्केट में available होता है हमें नहीं पता उसमें मिल कौन सा यूज किया जा रहा है उसमें जो UST treatment भी लगाया गया है उसमें कौन-कौन से preservatives यूज किया गया है वो fresh है नहीं है हमें नहीं पता उसके बारे में तो आज किस वीडियो का जो conclusion है वो यह है कि आपको curd ही यूज करना चाहिए लेकिन इन केस के अगर आपके पास option नहीं है तो yogurt consume कर सकते हो तो यह थी guys आज की वीडियो फुली यह काफी informative रही होगी आपके लिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो like जरू कीजएगा मिलते हैं किसी और वीडियो में अलाहाफिस